वो शक्ति परम है, वो शक्ति वंदनीय है। वो शक्ति परम है, वो शक्ति वंदनीय है, जो निज स्वार्थ को छोड़ प्रेम की गंगा बहाती है। ममता, कोमलता और दया गुण है जिनके पर आत्मसम्मान की हानि पर विकट रूप दिखलाती है। वो शक्ति स्त्री है, वो शक्ति परम है, वो शक्ति वंदनीय है। नमस्कार, मेरा नाम Sahil Kumar Chaubey है। मैं नवीं कक्षा का छात्र हूँ और मैं government higher secondary school Muthi में पढ़ता हूँ। आज मैं आपके सामने एक स्त्री के जीवन में आने वाली चुनौतियों और समस्याओं का वर्णन करने जा रहा हूँ। स्त्री जीवन। हम सभी प्राणी अपने अपने जीवन को जीते हैं, पर जितनी सरलता से हम अपने जीवन को जीते हैं, शायद ही उतनी सरलता से अपने जीवन को जीने का मौका एक स्त्री को मिलता है। हमारे देश की इतनी तरक्की के बाद भी आज भी हमारे देश में किसी भी स्त्री को अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ते हुए बड़ी ही आसानी से पाया जा सकता है। आज भी हमारे समाज में वो रूढ़िवादी विचार जिंदा है कि स्त्रियाँ पुरुषों से कमज़ोर हैं। हमारे देश में एक स्त्री के अस्तित्व की लड़ाई उसके जन्म से ही शुरू हो जाती है। उसके जीवन में समस्याएँ और कठिनाइयाँ उसके जन्म से ही शुरू हो जाती हैं और उसकी मृत्यु तक उसका पीछा नहीं छोड़ती। हमारे देश में जब एक बालिका का जन्म होता है तो कहीं माता पिता चिंता में होते हैं, कहीं माता पिता प्रसन्न होते हैं और जहाँ माता पिता प्रसन्न होते हैं वहाँ समाज और सगे संबंधी ये तंज अवश्य कसते हैं कि बेटी हुई अच्छी बात है, परंतु अगर पुत्र होता तो बेहतर होता। कहीं कहीं तो उसके जन्म के साथ ही उसके विवाह की चिंता जुड़ी होती है। कहीं कहीं उसके जन्म से ही उसके विवाह के लिए धन इकट्ठा किया जाने लगता है। ये तो बात है उसके जन्म पर, पर अभी तो उसकी शिक्षा भी बाकी है। पुराने काल में, पहले के समय में, यानी आज से पचास साठ साल पहले, हमारे देश में लड़कियों की शिक्षा बहुत ही कमज़ोर थी। हमारे देश में लड़कियाँ शिक्षित नहीं थी, पर आज तो हमारे देश की स्त्रियाँ बहुत ही शिक्षित हैं और बड़े बड़े पदों पे नियुक्त हुई हैं। आज हमारे देश की महिलाएँ गोल्ड मेडल जीत रही हैं ओलंपिक्स में, एशियन गेम्स में। लेकिन खैर, आज भी स्त्रियों को जब स्कूल भेजा जाता है, एक बालिका को, एक लड़की को जब स्कूल भेजा जाता है तो उसके माता पिता के मन में चिंता होती है। ये चिंता क्यों है? ये चिंता है उन बुरे विचारों वाले पुरुषों के कारण, जो कि किसी भी स्त्री को गलत नज़र से देखते हैं। पर इसके पीछे जिम्मेदार कौन है? इसके पीछे का जिम्मेदार हम हैं, हमारा समाज है, मैं हूँ, आप हैं। हमारे समाज में अगर ऐसी बुरी नीयत वाले पुरुष हैं तो उनका कारण हम सभी हैं। जब तक हम सभी उन पर ध्यान नहीं देते, उन पर लगाम नहीं कसते, तब तक उसके ज़िम्मेदार हम हैं।
ज़रूरत है कि हम उन पर लगाम कसें। ज़रूरत है कि हम अपनी महिलाओं को, अपने देश की महिलाओं, अपने देश की बेटियों को सुरक्षित देखें। ज़रूरत है कि हम अपने आसपास हर अपने भाई, हर अपने बहन की सुरक्षा को अपने स्तर पर सुनिश्चित करें। हमारे देश में इन सभी समस्याओं के बाद अगर कोई लड़की पढ़ लिख कर कुछ बन भी जाती है तो समाज में ये तंज अवश्य कसा जाता है कि इसका क्या फ़ायदा, जाना तो इसे किसी और के ही घर है और उसकी शादी पर अड़ जाते हैं। कहीं कहीं अगर शादी में विलंब हो गया तो समाज में कुछ बुरे लोग कई तरह की गलत बातें फैलाने लगते हैं, जिनका तो ज़िक्र भी नहीं किया जा सकता। ये लोग इतने बुरे होते हैं कि कुछ भी कह डालने में कतराते नहीं हैं। अब देखिए, अब एक स्त्री की शादी होगी और उसका सबसे आवश्यक, सबसे बड़ा काम इसके बाद ही शुरू होता है। वो शादी करके एक नए घर में जाती है। नहीं नहीं, घर नहीं, एक नए मकान में जाती है, जिसे वो घर बनाती है। बड़े बड़े इंजीनियर बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेके एक मकान, एक बहुत सुंदर एक ढांचा तो तैयार कर देते हैं, पर उस ढांचे को, उस मकान को घर बनाने का काम एक स्त्री करती है, जो कि किसी भी पुरुष के लिए असंभव है। ये इस दुनिया का सबसे बड़ा काम है और सबसे कठिन काम भी यही है, एक मकान को एक घर का रूप देना। इस कार्य का कोई दाम नहीं है, ये कार्य अनमोल है, लेकिन इस कार्य के लिए स्त्रियों पे कभी ध्यान नहीं दिया जाता। केवल विशेष अवसरों पर, जैसे कि आज महिला दिवस पर या कई दूसरे अवसरों पे ही उनके इस काम को याद किया जाता है। पर ज़रूरत है कि हम उनके इस काम पे रोज़ ध्यान दें, रोज़ याद करें कि हमारे घर पे जो हमारी मम्मी है, जो हमारी माँ है, वो कितने कष्ट उठा रही हैं, कितने काम कर रही हैं और किस एनर्जी के साथ वो उस काम को अंजाम दे रही हैं। हमारे देश में ये ज़रूरत है कि हमारे देश की हर महिला अपने आप को सुरक्षित और सम्मानित महसूस करे। ये ज़रूरत है कि हमारे देश की हर महिला आत्मनिर्भर बने, उसे किसी की सहायता की आवश्यकता ना हो। अगर कभी मुसीबत भी आए तो वो स्वयं उससे लड़ने में सक्षम हो। उस दिन हम कहेंगे कि हमारे देश की महिलाएँ पुरुषों से आगे निकल रही हैं। पर आज भी हमारे देश में, जैसा कि हम जानते हैं, जो डर का माहौल है वो ज़िंदा है। हमें उस डर के माहौल को ख़त्म करना होगा। उसके लिए हमारे समाज, हमें, मुझे, आपको, सबको जागरूक बनना होगा। हमारी देश की महिलाओं, हमारे देश की बेटियों को जागरूक करना होगा। उन्हें आत्मरक्षा के गुण सिखाने होंगे। तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा, हमारा समाज आगे बढ़ेगा और महिला दिवस का उद्देश्य पूरा होगा।
इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात को विराम देना चाहूँगा। जय शक्ति, जय स्त्री, जय भारत।